हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसे स्नैक्स की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसे आप सुबह शाम की चाय के साथ खा सकते हैं या फिर घर में कोई गेस्ट आ जाए और जल्दबाजी में कुछ अच्छा और टेस्टी बनाकर खिलाना हो तो इस नाश्ते को आप बना करके खिला सकते हैं। इसे मैं आज बनाने वाली हूँ ब्रेड, आलू और कुछ सब्जियों से। तो चलिए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता की रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे और बाउल में लेंगे तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, जिसको मैंने पहले ही अच्छी तरह से मैश कर लिया है। थोड़ी बहुत गुठलियाँ बची हुई है तो कोई बात नहीं, इस तरह से चम्मच से फिर से हम इनको थोड़ा सा मैश कर लेंगे। आलू को मैंने गरम गरम में ही छील करके मैश कर लिया था। जब आलू थोड़ी गरम ही होती है तो अच्छे से मैश हो जाती है। आलू को अच्छी तरह से मैश कर लेने के बाद इसमें हम चार से पाँच चम्मच के करीब ग्रेट किया हुआ गाजर डालेंगे। थोड़ा सा कटा हुआ प्याज डालेंगे। मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके लिया था। तीन चार हरी मिर्च को बारीक काट करके लेंगे। मिर्च की क्वांटिटी आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच जितना आमचूर पाउडर डालेंगे, जिससे इसमें चटपटा टेस्ट आ जाएगा। आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच जीरा का पाउडर डालेंगे। ये भुना हुआ जीरा का पाउडर है, टेस्ट अच्छा आएगा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए डालेंगे और आधा चम्मच के जितना लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर किचन किंग मसाला डाल लिया है। अगर आपके पास हो तो डाल लीजिएगा, नहीं हो तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल लेंगे। अब बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसके लिए हम इन्हें हाथों से ही मिक्स करेंगे। हाथों से ये बहुत ही जल्दी और आसानी से मिक्स हो जाएगी। फ्रेंड्स, ये चटपटा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आलू का मसाला जो है वो बन करके तैयार हो चुका है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये हमारी स्टफिंग बन करके तैयार हो चुकी है। अब थोड़ा थोड़ा सा ये आलू और सब्जियों वाला पोर्शन लेते जाएंगे और हाथों पर घुमाते हुए इसका रोल बना करके तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो इसे गोल शेप में भी बना सकते हैं। अब एक एक करके हम इसी तरह से रोल तैयार कर लेंगे। इन आलूओं के जितने भी रोल बनेंगे उन्हें हम बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने पाँच छः रोल बना करके तैयार कर लिया है। अभी मैं इतना ही नाश्ता बनाने वाली हूँ और नाश्ता मैं बाद में बनाऊँगी। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर छः पीस ब्रेड ले लिया है। अब एक चाकू की सहायता से ब्रेड के चारों किनारों को कट कर लेंगे।
तो इसी तरह से हम ब्रेड के किनारों को कट करते जाएँगे और इनको साइड में रखते जाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ब्रेड के किनारों को कट कर लिया है और इन्हें साइड रख लिया है। अब एक बाउल में एक कप के जितना पानी डाल लेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह पर आधा कप पानी और आधा कप दूध भी ले सकते हैं। अब एक एक करके ब्रेड के स्लाइसेस लेते जाएँगे और पानी में इन्हें डिप करते जाएँगे और हाथों की सहायता से इसको प्रेस करते हुए इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। देखिए, हमने सारा एक्स्ट्रा पानी ब्रेड में से निकाल लिया है। अब ब्रेड को हथेलियों पर लेंगे और इन पर एक रोल को इस तरह से डालते जाएँगे और इस आलू वाले रोल को ब्रेड से अच्छी तरह से कवर कर लेंगे और हाथों पर घुमाते हुए इन्हें अच्छी तरह से हम सेप देंगे। आलू बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए। दोनों हथेलियों की सहायता से इन्हें हम प्रेस करते जाएँगे और इसका रोल बना करके तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं एक रोल बन करके तैयार हो चुका है। इसे साइड रख लेते हैं और सारे रोल हम इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये रोल बन करके तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं इन्हें बनाने में आपको ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। तो देख सकते हैं हमने पाँच छः रोल बना करके तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर जो ब्रेड का कॉर्नर बचा था उसे आप इस तरह से मिक्सी जार में पीस करके इसका ब्रेड क्रम्स भी बना सकते हैं और इस तरह से नाश्ते के ऊपर इसको लगा सकते हैं, जिससे ये नाश्ता और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर दो तीन नाश्ते में इस तरह से ब्रेड क्रम्स लगाऊँगी, बाकी वाले मैं प्लेन ही रखूँगी। तो यहाँ पर आप इसे चाहें तो अगर आप इस ब्रेड क्रम्स को ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसे आप थोड़ी देर तवे पर भून भी सकते हैं। तो चलिए इसे अब फ्राई कर लेते हैं। तो इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए हमने एक कढ़ाई में ऑयल को पहले ही गर्म होने के लिए रखा था। ऑयल बहुत ही अच्छा गर्म होना चाहिए। अब एक एक करके रोल इसमें डालते जाएँगे और रोल को हम हाई टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। पहले इनको हाई फ्लेम पर थोड़ा सा सेट होने देंगे। जब ये ब्रेड रोल अच्छी तरह से सेट हो जाएगी तब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसमें कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। इसे हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये हल्का सा ब्राउन ना हो जाए और ऊपर के लेयर क्रिस्पी ना हो जाए। तीन ब्रेड रोल मैंने पहले डाला था, थोड़ा सा जगह बच गया है तो और ब्रेड रोल मैं इस कढ़ाई में डाल लेती हूँ। एक बार में जितना ब्रेड रोल आ पाएगा उतनी हम कढ़ाई में डाल लेंगे और इसे उलटते पलटते हुए इवनली चारों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा नाश्ता जो है वो फ्राई हो चुका है। इसे मैंने चारों तरफ से उलटते पलटते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। इस नाश्ते को फ्राई करने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये फ्राई हो जाती है। नाश्ता फ्राई होने के बाद इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे नाश्ते को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसी तरह से दूसरे बैच के नाश्ते को भी हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने दूसरे बैच के नाश्ते को भी ऑयल में फ्राई होने के लिए रख लिया है। अब इसको भी उलटते पलटते हुए गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा दूसरे बैच का नाश्ता भी फ्राई हो चुका है। अब इसे भी प्लेट में निकाल लेते हैं। इस नाश्ते को आप ग्रीन चटनी, टमाटो केचप किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये नाश्ता देखने में जितना ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लग रहा है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर यदि नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।